नमस्कार दोस्तों, railway ki pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है रेलवे की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, एएनआई ने एक यहाँ पर ट्वीट किया है रेलवे के अंदर जो सीटें वैकेंट है उसके रिगार्डिंग। तो यहाँ पर चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, एएनआई ने यहाँ पर ये ट्वीट किया है कि राज्यसभा में एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था और उसका जो माननीय रेल मंत्री जी हैं उन्होंने यहाँ पर इसका रिप्लाई दिया है और इसमें रेलवे में आने वाली जो वैकेंसी है उनका पूरा अपडेट यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए देखते हैं पूरा अपडेट। तो यहाँ पर देखिए, government of India, ministry of railway, Rajya Sabha, unstarred question number 1911। और यहाँ पर चार आठ दो हज़ार तेईस को क्वेश्चन पूछा गया था, post wise, post wise vacancy in in railway, यानी कि रेलवे के अंदर पोस्ट वाइज कितनी सीटें हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पूछा गया था श्री सुशील कुमार मोदी ने और यहाँ पर बोला गया था will the ministry of railway be please to state, यानी कि क्या रेल मंत्रालय इसका जवाब देंगे। तो यहाँ पर पहला प्रश्न उन्होंने पूछा गया था detail of vacancies in various post in the railway post wise and zone wise, यानी रेलवे के अंदर अलग-अलग पोस्ट के लिए जो वैकेंसीज हैं वो पोस्ट वाइज और जोन वाइज बताएँ। दूसरा, detail of exam, examinations conducted to fill up the vacancies post along with the dates and the status of the result of the exam and number of the post filled up so far. और अब तक कोई एग्जाम कंडक्ट यहाँ पर अगर करवा रहे हैं तो उसकी प्रोसेस यहाँ पर क्या है, उसका करंट स्टेटस आज की डेट तक, तो वो यहाँ पर बताएँ। तीसरा सवाल था number of the people still waiting, waiting list after recruitment wide, wide earlier advertisement, यानी कि अब तक जो एडवर्टाइजमेंट आपने निकाला है उसमें कितने कैंडिडेट यहाँ पर ज्वाइनिंग के लिए वेट कर रहे हैं। और चौथा प्रश्न पूछा गया था number of post lying vacant and by when these post will be fill up the detail therefore and. तो यहाँ पर बोला गया है कि अगली जो, जो वैकेंसी रेलवे के अंदर खाली है उनको कब तक यहाँ पर भरा जाएगा, इनकी जानकारी दीजिए। और अगला है percentage of reservation in the appointment of Agniveer along with the detail of relaxation given in physical efficiency test and age limit, और कितना परसेंटेज यहाँ पर छूट दिया गया है अग्निवीर को रेलवे के अंदर। Uh, इसके अलावा यहाँ पर इन्हें कोई रिलैक्सेशन दिया गया है जैसे कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में या एज लिमिट में, तो इसके बारे में बताइए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आंसर यहाँ पर दिया गया है ministry of railway communication and electronics and information technology, Ashwini, Ashwini Vaishnaw ji ने इसका यहाँ पर आंसर यहाँ पर दिया है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या जवाब इन्होंने यहाँ पर दिए हैं। तो देखिए ये रहे आपका आंसर। पहला जो क्वेश्चन था तो यहाँ पर बोला गया है कि the detail, the detail of, of vacancies zone wise Indian railway as 1 July 2023, यानी 1 जुलाई 2023 तक एक लिस्ट दी गई है जिसमें आपको जो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर साझा की जा रही है। दूसरे यहाँ पर बताया गया था कि कौन कौन से रिक्रूटमेंट यहाँ पर चल रहे हैं और क्या प्रोसेस है। तो यहाँ पर देखेंगे कि 2018-19 से 2022-23 तक आपके ये नोटिफिकेशन यहाँ पर निकाले थे। आपने देखा होगा कि ये आपका जेई का निकला था, पैरामेडिकल का निकला था, मिनिस्ट्रियल कैटेगरी का, नॉन टेक्निकल का और आपके ये लेवल 1 का। ये वैकेंसी थी जो 2018 से और 23 तक कंडक्ट यहाँ पर कराई गई और जिसमें यहाँ पर ये वैकेंसी बता रखी है, इतनी ये वैकेंसी थी। और यहाँ पर देखिए प्रोसेस, रिक्रूटमेंट प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पर बता रखा है कि टोटल एक लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ उनचास कैंडिडेट था, इनको यहाँ पर पैनल यहाँ पर पैनल में डाला जा चुका है तीस छः दो हज़ार तेईस तक। ये आपके ग्रुप सी की पोस्ट है। इसके अलावा यहाँ पर बता रखा है कि एक लाख सैंतालीस हज़ार और दो सौ अस्सी कैंडिडेट हैं, उनको यहाँ पर पैनल में डाला जा चुका है लेवल वन में। ठीक है, ध्यान रखना ये लेवल वन ग्रुप डी वाला है और ये ग्रुप सी इनको हटा के है। यानी कि आप देखेंगे तो टोटल यहाँ पर एक लाख अट्ठाईस हज़ार, एक लाख सैंतालीस हज़ार, ये टोटल इन दो हज़ार अठारह से दो हज़ार तेईस तक आज की डेट तक, मतलब जब ये रिप्लाई दिया गया है तब तक इतने कैंडिडेट को यहाँ पर पैनल में डाला गया है। और आगे यहाँ पर बोला गया है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो होती है ग्रुप ए की, वो रेलवे नहीं करती है, वो यूपीएससी के थ्रू किया जाता है। तो indent in place in UPSC and DOPT, तो इसका इंडेंट है यूपीएससी को भेज दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर न्यू वैकेंसी के बारे में बताया गया था, तो यहाँ पर देखिए बोला गया है कि offer of appointment are given to the all empanelled candidate subject to the candidate satisfying all eligible criteria including verification of character and and antecedents. यहाँ पर बताया गया है कि जो अपॉइंटमेंट लेटर है वो यहाँ पर दिया जाता है कैंडिडेट का, यहाँ पर पैनल में नाम डालने के बाद जो भी सेटिस्फाइंग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उनको यहाँ पर करने के बाद। और यहाँ पर बोला गया है as such no candidate are kept waiting list after being empanelled. और यहाँ पर बोला गया है कि भाई कोई कैंडिडेट है उसको यहाँ पर वेटिंग में नहीं रखा गया है पैनल में डालने के बाद। और यहाँ पर नई जो पोस्ट कब आएंगी उनके बारे में और पूछा गया तो यहाँ पर बोला गया है कि Indian railway is last large organisation, यानी कि रेलवे एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है। Occurrence and filling up the vacancies continuous process on Indian railway considering in its size, spatial reservation and clarity. यहाँ पर बता रखा है कि भाई इतना बड़ा सेक्टर है तो इसमें क्या होता है कि जो पोस्ट है वो यहाँ पर आती रहती है, भरती रहती है, तो एक लंबी सतत प्रक्रिया है। तो इसमें क्या होता है कि लंबा समय लगता है कि भाई जैसे कोई वैकेंसी आएगी तो भरी जाती है। तो यहाँ पर बता रखा है the vacancies are filled up primarily place to Indian of the railway with recruitment agency as per operation requirement. और यहाँ पर जो वैकेंसी उनको यहाँ पर प्लेसमेंट के माध्यम से भरा जाता है, जो भी इंडियन रेलवे भेज दी है, और फिर एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी है उनके द्वारा यहाँ पर सीटों को भरा जाता है। यानी कि उन्होंने ये नहीं बताया कि भाई कब तक आपकी नई वैकेंसी यहाँ पर आएगी। और यहाँ पर रिजर्वेशन के बारे में पूछा गया कि अग्निवीर को कोई यहाँ पर अलग से कोई सुविधाएं रिजर्वेशन या कोई छूट दी गई है, तो यहाँ पर बोला गया है कि हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन दिया गया है टेन परसेंट का लेवल वन के अंदर, यानी कि अब जो लेवल वन की वैकेंसी आएगी उसमें दस परसेंट यहाँ पर रिजर्वेशन दिया गया है और पाँच परसेंट रिजर्वेशन दिया गया लेवल टू के अंदर, जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा है उसका अग्निवीर को। इसके अलावा आपको ये और ध्यान रखना है कि ten percent reservation is provided to Agniveer in the recruitment post of constable in RPF और आरपीएसएफ, और दस परसेंट छूट यहाँ पर दी गई है, यानी कि दस परसेंट का मतलब है कि इनकी दस परसेंट सीटें रिजर्व कर दी गई हैं। दस परसेंट सीटों पर आपका जो आरपीएफ आरपीएसएफ की निकलेगी कांस्टेबल की, उन पर सिर्फ अग्निवीर ही अप्लाई कर सकते हैं। Age relaxation of five year has been provided, यानी कि पाँच साल का आपको एज रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है पहले बैच को। और यहाँ पर बोला गया है relaxation of three year has been provide to the subsequent batches of Agniveer. इसके बाद यहाँ पर तीन साल का बाद में दिया जाएगा अगले जो बैचेस आएंगे उनको। Over and above the Existing age limit, यानी कि जो भी एज लिमिट है उससे भी अलग। Agniveer have been exempted from physical efficiency test during recruitment wherever applicable including for the post of constable RPF. यहाँ पर ये बता रखा है कि इनको फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है उससे भी यहाँ पर दूर रखा गया है, इनका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। तो यहाँ पर ये इनके बारे में जानकारी दी है। और रेलवे के अंदर कितनी सीटें यहाँ पर वैकेंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर इन्होंने शेयर किया है। Appendix refer to the reply to the part A of start question number 1911। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बता रखा है राज्यसभा में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें आज की डेट यानी कि 4 अगस्त 2023 तक रेलवे के अंदर कितनी सीटें वैकेंट है आप खुद देख सकते हैं। ग्रुप ए और ग्रुप बी के अंदर देख सकते हैं, ग्रुप सी के अंदर भी आप देख सकते हैं कि ग्रुप डी तो है नहीं। तो यहाँ पर लेवल वन की पोस्ट यहाँ पर इंक्लूड है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों टोटल टोटल में आपके दो लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ पचानवे, यानी कि आप बोले तो मोटा मोटा रेलवे में ढाई लाख सीटें दोस्तों यहाँ पर वैकेंट है आपके ग्रुप सी के अंदर, और दो हज़ार ये मिला दीजिए, यानी कि टोटल आपका दो लाख ढाई हज़ार से ऊपर, दो लाख पचास हज़ार से ऊपर आपका हो गया, यानी कि ढाई लाख वैकेंसी रेलवे के अंदर दोस्तों अप्रोक्सीमेटली इस समय खाली है। और देखिए इसमें आपको पता होगा कि रेलवे के अंदर जीडीसी जो है यहाँ पर जो सेफ्टी कैटेगरी है उसके अंदर आ चुकी है। और आपने ये भी देखा होगा कि जीडीसी जो होती है ओपन कैटेगरी जो होती है उसका यहाँ पर 25% होता है। बाकी जो वैकेंसी आएंगी वो आपके प्रमोशन से या फिर आपके डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा से ही आएंगी। तो आप वेट कीजिएगा, हो सकता है कि दोस्तों आपको इस साल के एंड तक डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा से बड़ी मात्रा में भर्ती यहाँ पर देखने को मिले, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो लगभग ढाई लाख सीटें हैं, तो इनका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी देखिए कोई भी अपडेट मिलेगा उसका अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप और यूट्यूब चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।